Hello everyone, welcome back to our YouTube channel that is the Savvy Forensics. आज का जो video है जिसमें हम फैक्टर अफेक्टिंग पढ़ने वाले हैं मेल्टिंग कर्व के। मेल्टिंग कर्व की डेफिनेशन मैं आपको पिछले video में बता चुकी थी, ठीक है, देख लेते हैं। देखो मेल्टिंग कर्व होता क्या है, जिस टेम्परेचर पर, जिस पर्टिकुलर टेम्परेचर पर आपका जो dna है वो क्या होता है, डीनेचर्ड हो, सॉरी डीनेचर होता है, ठीक है। जब dna जो है आपने कॉम्प्लेक्स फॉर्म से, ये dna का कॉम्प्लेक्स फॉर्म है, यहाँ पर इसके बेस पेयर्स है, ठीक है। बेस पेयर्स कौन कौन से, एडेनिन, थायमिन, गुआनिन, साइटोसिन। तो ये क्या है, इसका कॉम्प्लेक्स फॉर्म। अब इससे ये कहाँ पे जाएगा, सिंपलर फॉर्म में, ये सिंपलर फॉर्म में चेंज हुआ। अब ये जो अलग अलग स्ट्रैंड है इसे हम क्या बोल देते हैं, आरएनए बोल देते हैं। आया समझ में? तो ये होता है डीनेचर, जब कोई चीज़ कॉम्प्लेक्स फॉर्म से जाती है सिंपलर फॉर्म में, ठीक है, तो इसे बोलते हैं डीनेचर। आया समझ में? तो डीनेचर में जब हमें मेल्टिंग कर्व का यूज़ करना होता है, इन द सेंस जितना हम टेम्परेचर देते हैं उतना ज़्यादा हमें डीनेचुरेशन अच्छा सक्सेसफुल होता हुआ दिखता है। यही होता है मेल्टिंग कर्व। तो इसको कौन-कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं ये चीज़ हम देखने वाले हैं। देखो फर्स्ट क्या है, the temperature at which 50% of DNA strand are denatured is defined as melting temperature. Melting temperature क्या होगा, ऐसा टेम्परेचर जहाँ पर 50% ऑफ आपका जो dna है वो, वो स्ट्रैंड जो है dna का वो डीनेचर हो चुका है, उसे हम बोलेंगे मेल्टिंग टेम्परेचर। आया समझ में? क्या बोला मैंने, जब आपका ऐसा टेम्परेचर, ये मान लो यहाँ पर आपका 100% क्या है, dna है, ठीक है। अब ऐसा मैंने यहाँ पे टेम्परेचर दिया, इसको इतना टेम्परेचर दिया कि यहाँ पर 50% ऑफ dna स्ट्रैंड जो है वो क्या हो गए, डीनेचर हो गए, और जो, अ, 50% है वो बच गए। तो ये जो 50% अगर डीनेचर हो गए हैं तो मैं इसे कौन सा टेम्परेचर बोलूँगी, मेल्टिंग टेम्परेचर बोलूँगी, ठीक है, क्योंकि इस पर कोई भी चीज़ मेल्ट हो रही है। आया समझ में? और इसकी जो वैल्यू है, मेल्टिंग टेम्परेचर की जो वैल्यू है, इसे हम बोलते हैं टी एम, इसे ऐसे लिखते हैं टी एंड एम, ठीक है, टी एम जो है इसकी वैल्यू है। This affected by the salt concentration. ये अफेक्ट किससे होती है, सॉल्ट की कंसंट्रेशन में। पर्टिकुलर, पर्टिकुलर आपका जो सॉल्वेंट है, पर्टिकुलर जो dna आपने जिसमें रखा है उसमें सॉल्ट की कंसंट्रेशन कितनी है, इस पर डिपेंड करता है। Solution but can also affected by nucleotide content. आपका न्यूक्लियोटाइड कंटेंट जो है वो कौन सा, उस पर भी डिपेंड करता है। और हाई पीएच है अगर, और लेंथ ऑफ मॉलिक्यूल जो है उस पर भी डिपेंड करता है। जितनी ज़्यादा लेंथ होगी उतना ज़्यादा टाइम लगेगा, उतना ज़्यादा टेम्परेचर लगेगा ब्रेक करने के लिए।
ठीक है, इतना तो समझ में आता है हमको कि जितनी ज़्यादा लेंथ होगी, जितना ज़्यादा क्वांटिटी होगी, उतना ज़्यादा टाइम हमारे यहाँ पे लगने वाला है। पीएच जितना अच्छा होगा उतना जल्दी आपका डीनेचुरेशन होगा। ठीक है, आया समझ में। न्यूक्लियर, ये न्यूक्लियोटाइड है, हाँ, nucleotide content affected the value of melting temperature because GC pairs are joined with the hydrogen bond. अब मैंने पहले ही बताया था पिछले वाले वीडियो में, गुआनिन और जो साइटोसाइन, इनके बीच में कितने बेस पेयर्स होते हैं, थ्री हाइड्रोजन, सॉरी कितने हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं, तीन हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर तीन हाइड्रोजन बॉन्ड है तो आपका जो न्यूक्लियोटाइड कंटेंट है, अगर जी और सी आपका ज़्यादा है तो यहाँ पर इसको ब्रेक करने में ज़्यादा टाइम लगेगा, और ए और टी अगर आपका ज़्यादा है तो इसको ब्रेक करने में कम टाइम लगेगा। सिंपल सी बात है। अब मैंने अगर कोई dna सैंपल है मेरे पास में तो मुझे थोड़ी ना पता है कि उसका सीक्वेंस क्या है। उसका सीक्वेंस सिर्फ और जी और सी भी तो हो सकता है, ये ही तो हो सकता है उसका सीक्वेंस। ऐसा ज़रूरी है एक ए आर टी भी मिल जाएगा आपको मान लो, बट यहाँ पर ज़्यादातर क्या है, जी और सी ही है ना, तो इसे मेल्ट करने में ज़्यादा टाइम लगेगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे तीन हाइड्रोजन बॉन्ड्स है। आया समझ में? तो यहाँ पर न्यूक्लियोटाइड कंटेंट जो है आपका ये मैटर कर जाता है। फर्स्ट मैंने आपको क्या बताया, एक तो लेंथ, ठीक है, लेंथ या साइज़ कुछ भी बोल लो आप। नेक्स्ट सेकंड मैंने आपको क्या बताया, न्यूक्लियोटाइड कंटेंट। थर्ड मैंने आपको बताया था पीएच। ठीक है, तीन अफेक्ट कर रहे हैं। At the eighty base pair, यही वही बोल रहा है कि यहाँ पे दो है और यहाँ पर सॉरी यहाँ पे तीन है और यहाँ पे दो है। ठीक है, high pH cause a hydrogen bond to break a pair strand. अगर आपका पीएच अच्छा है तो ये क्या करेगा, जो आपके बेस पेयर्स के बीच में जो आपका बॉन्ड है उसको क्या करने की कोशिश करेगा, तोड़ने की कोशिश करेगा, जिससे यहाँ पर क्या होगा, आपका जो सेपरेटेड हो जाएगा कौन, आपका dna. dna का स्ट्रैंड क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर सेपरेटेड हो जाएगा। ये आपका dna का स्ट्रैंड है और ये यहाँ पर सेपरेटेड हो जाएगा। ठीक है, तो तीन चीज़ें मैंने आपको बताई, लेंथ, आपका nucleotide content and the pH. I hope ये वीडियो आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और कमेंट कर दीजिएगा। Thank you, thanks for watching.